सो गाइस आज के इस वीडियो में बात करेंगे इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के एक नए स्कीम के बारे में, एक नए home loan ऑफ़र 2024 के बारे में कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक अपने ग्राहकों के लिए, अपने कस्टमर्स के लिए 2024 के लिए home loan का क्या ऑफ़र लेकर के आया है। तो अगर आप लोग इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक से home loan लेना चाहते हैं या फिर home loan लेने के बारे में सोच रहे हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि बेसिकली इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं कि जो home loan आप लोग को ऑफ़र के तौर पर मिल रहा है उसका क्या इंटरेस्ट रेट लगेगा, सेकेंड एलिजिबिलिटी एंड क्राइटेरियाज क्या है, थर्ड डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से लगेंगे और ऑनलाइन अपने मोबाइल से ही कैसे अप्लाई करेंगे। तो आप लोग को एक एक स्टेप बताने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा देखिएगा जिससे आप लोग को सही और सटीक जानकारी मिल सके। तो सिंपली आप लोग यहाँ पर लिख करके गूगल में सर्च करेंगे इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक, ठीक है। यहाँ पर लिख करके जैसे आप सर्च करेंगे इंडिया पोस्ट home loan, वैसे ही आपके सामने यह वेबसाइट का जो है लिंक ओपन होकर के आ जाएगा। सिंपली नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर थर्ड में है लोन रेफरल सर्विसेज, यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पर सर्विस क्लिक करेंगे तो आप लोग को इसके रिलेटेड सारे के सारा जानकारी मिल जाएगा। अब देखिए अप्लाई कैसे करना है इसके बारे में भी आप लोग को बताऊंगा। तो आप लोग यहाँ पर थर्ड पर आप देख सकते हैं कि इनके जो आप लोग को home loan मिलेगा उसके पार्टनर कौन कौन से हैं, यानी कि कौन कौन bank India post payment bank को स्पॉन्सर कर रहे हैं। तो यहाँ पर है H D F C bank, आप यहाँ पर देख सकते हैं H D F C bank, Axis bank, home first and Aadhaar housing finance. तो ये कंपनी अगर आप लोग इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक से home loan लेते हैं तो आप लोगों को ये जो है कि बैंक है, यही बैंक आपको लोन देंगे, लेकिन नाम किसका रहेगा, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का। तो यहाँ पर अगर आप लोग को और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो उसके लिए simply click here to apply home first home loan पर क्लिक करेंगे। देखिए बेसिकली इसमें आगे बढ़ने से पहले आप लोग को बता दें कि जो आप लोग को ऑफर के तौर पर home loan मिल रहा है उसका इंटरेस्ट रेट 6.66% है, ठीक है। जबकि एलिजिबिलिटी एंड क्राइटेरियाज के ऊपर बात करें तो अगर आप जो है रिटायर्ड जो है ऑफिसर हैं या फिर रिटायर्ड कर्मचारी हैं या फिर सैलरीड पर्सन हैं या फिर इंडिविजुअल हैं या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, अगर आप इनमें से कोई भी है फिर भी आप लोग इस लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर सिंपली लिखा हुआ है click here to apply home first home loan, इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक कंसेंट आएगा, ओके पर क्लिक करेंगे, ठीक है। जैसे ओके पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक जो है नया पेज ओपन हो जाएगा इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का। आप यहाँ पर देख सकते हैं need a loan we make it easy, ठीक है। तो इसके बाद क्लिक here यहाँ पर जो दिख रहा है इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक here पर। इसके बाद आप लोग को यहाँ पर जो है डिटेल आप लोग को देना पड़ता है, मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन, तो यहाँ से कैटेगरी करेंगे। यहाँ से अगर आप लोग को पर्सनल लोन चाहिए तो पर्सनल लोन पर क्लिक करेंगे, मुझे home loan चाहिए तो home loan पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर पिन कोड देना है तो चलिए मैं पिन कोड दे दे रहा हूँ अपना। इसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर देना है। मोबाइल नंबर दे करके इस कैप्चा को फिल करना है। इस, इस पर क्लिक करके गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। सिंपली यहाँ पर जो ओटीपी आया हो वो ओटीपी को फिल करेंगे मोबाइल नंबर पर। इसके बाद वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। तो चलिए जैसे यहाँ पर वेरीफाई पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर वेरीफाई हो चुका है। अब ये एप्लीकेशन मेरे सामने आ चुका है। यहाँ पर एप्लीकेशन में आप लोग को कुछ डिटेल्स देने रहते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं माई एप्लीकेशन में यहाँ पर नाम देना रहता है, लास्ट नेम देना रहता है, ठीक है। इसके बाद मोबाइल नंबर आप लोग को देना रहता है। इसके बाद आप लोग को जो है यहाँ पर लोन का अमाउंट सेलेक्ट करेंगे, ठीक, यहाँ पर लोन का कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपका और डिटेल यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद आप लोग को यहाँ पर सिंपली जो है कि यहाँ पर खुद को आइडेंटिफाइड करने के लिए यहाँ पर डॉक्यूमेंट जो है कि आप लोग को अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर प्रॉपरली पिन कोड देना होगा, डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर देना होगा, पैन कार्ड का नंबर देना पड़ेगा। एम्प्लॉय टाइप में अगर आप जो है सैलरीड है सैलरीड पर क्लिक करेंगे। सैलरीड मतलब अगर आप किसी कंपनी में जॉब करते हैं तो, अगर आप किसी कंपनी में जॉब नहीं करते हैं तो आप लोग सेल्फ एम्प्लॉयड पर क्लिक करेंगे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर सैलरी पर मंथ यहाँ पर लिख देंगे जो भी आपका होगा पर मंथ। जैसे मैं बीस हज़ार लिख रहा हूँ, देखिए बीस हज़ार से कम मत लिखिएगा। अगर आप बीस हज़ार से कम लिखेंगे, ठीक है, तो आप लोगों को यहाँ पर जो है लोन का जो लिमिट है उसे कम कर दिया जाएगा। सारा डिटेल यहाँ पर फिल कर देने के बाद यहाँ पर शो एलिजिबल लेंडर पर क्लिक करेंगे, ठीक है। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं सेलेक्ट ऑल पार्टनर है, ठीक है, तो सेलेक्ट ऑल पार्टनर पर रहने देंगे यहाँ पर। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि मुझे लोन यहाँ से मिल सकता है या फिर नहीं मिल पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपली सबमिट पर क्लिक करेंगे, ठीक, जैसे सबमिट पर यहाँ पर क्लिक करेंगे इसके बाद आप ये डिसाइड कर पाएंगे कि आप लोगों को कितना लोन यहाँ से मिल सकता है। लेकिन आप लोगों को बता दें कि यह जो देखिए ऑफर है एक लिमिट समय के लिए है और इसका जो इंटरेस्ट रेट है six point six six percent का इंटरेस्ट रेट है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर सिंपली अप्लाई करेंगे। इसके बाद यहाँ पर जैसे आप लोग को यहाँ पर लोन का एलिजिबिलिटी जो है अमाउंट मिल जाता है उसे आप लोग यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली अपने आसपास के जो, जो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के ब्रांच है वहाँ पर आप लोग जा करके विजिट कर सकते हैं। यहाँ से ऑनलाइन लोन लेने के लिए आप लोगों को देखिए विजिट करना ही पड़ेगा एक बार अपने होम ब्रांच को। इसके बाद ही आप लोग यहाँ से ऑनलाइन लोन को ले सकते हैं, क्योंकि बैंक में इसलिए विजिट करना होगा अप्रूवल करवाने के लिए, क्योंकि ऑनलाइन इंस्टेंट अप्रूवल इसमें नहीं होता है। तो I hope कि आप लोग को एक नई जानकारी मिला होगा। तो हम लोग मिलते हैं फिर इसी नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ।